नमस्कार फ्रेंस फ्रेंस के आप जानते हैं कि एडियम्स और फ्रेजस में क्या डिफ्रेंस है किन्तो डिफ्रेंस जानने से पहले हम लोग इस बात को जान ले कि एडियम्स को हम लोग एडियम्स ही पढ़ते हैं न कि आप इसे आईडियम्स पढ़ देगे तो अब चलते हैं दोस्तों phrases के बारे में जानकरी हासिल करते हैं कि phrases कहते किसे हैं दोस्तों phrases जो होता है दो शब्दों का या हाड़ी तीन शब्दों का combination होता है जो phrases होते हैं उसके जब अंतिम जो शब्द होते हैं वे या तो preposition हो सकते हैं या तो कोई adverbial particle होते हैं यह और जदी कुईसी भी शब्द में जदी कोई adverbial particle या preposition लगा दिया जाए तो उसका एक खास मतलब देता है लेकिन जदी उसमें किसी भी तरह का कोई बदला हुआ जाता है तो कि मिनिंग में difference आजाती है जैसे आप एक शब्द को लिकर के चले लोग को लोग के साथ जदी आप to लगा देते हैं तो इसका मतलब हो जाता है आशा भरी निगाहों से देखना लोग के साथ जदी आप down upon लगा देते हैं तो मतलब हो जाता है नापसंदगी से देखना भृणा के दृष्टी से देखना या हेली दृष्टी से देखना जदी आप लुक के साथ आप इंटू लगा देते हैं तो मतलब हो जाता है छांड़ीन करना लेकिन जदी लुक के साथ आप आफ्टर लगा देते हैं तो इसका मतलब हो जाता है देख भाल करना और लुक के सा इडियम्स में क्या होता है कि कोई जरूरी नहीं है कि यह दो शब्दों या तीन शब्दों का मेल होता है या तीन से ज्यादा शब्दों के भी मेल रह सकते हैं और इसके दो अर्थों होते हैं जो पहरा — हर्थ होता है वहाँ, आपका शादिक अर्थ होता है और दूसरा जो अर्थ होता है वहाँ अलंकारिक या real, या dictionary अर्थ होता है आप एक example सी इसे समझेंगे Example आप ले ले ना चाइना शौप अब बुल जो है यहां पर हम लोग सांकेतिक रूप से पाएंगे इसका अर्थ और जो चाइना शौप है उसके भी कुछ सांकेतिक अर्थ है अब जस्त करपना कर सकते हैं कि यह बुल क्या चीज का संकेत करता है अब बुल जो होता है जो सान होता है वह क्या है के एक पंद्रवी का वा संकेत है जडि सान किसी जानवरों के जूनिदंग मैं चला जाता है तो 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 पूरे जानवरों में खलगली मच जाती है वो एक पंद्रवी और जदि आप चाइना शॉप के बारे में आप बात करते हैं तो चाइना शॉप या चाइनीज दुकान जो होता है वो काफी सजाद हजा सुन्दर होता है अब जस्त करपना कर सकते हैं कि जदि कोई सान चाइना दुकान में अगर घुज जाए तो उस चाइनीज दुकान की क् समझेंगे उधारण आप इस तरह से ले सकते हैं कि कि मीटिंग बहुत अच्छी चल रही थी हर कुछ अच्छा चल रहा था लेकिन वह आया और मीटिंग का जो मूड है वह बिगड़ गया तब उस वेक्ति के बारे में आप कहेंगे कि he was a bull in a child दूसरा एक एक्जाम्पल से आप समझेंगे कि हमारी पाटी बहुत अच्छी चल रही थी सब लोग मस्ती कर रहे थे किन्तु वह फलाना वेक्ति आया और हमारे मीटिंग का मजा ही किरकड़ा कर दिया तो उस क्लमजी वेक्ति के बारे में कहेंगे अब बुल इन चाहिए अच्छा करते हैं कि आपको idioms और phrases के बारे में अच्छी जानकारी मिल गई होगी एक सटिक जानकारी मिल गई होगी हम लोग अगले वीडियो लेक्चर में जानते हैं सीखते हैं कोई दूसरे idiomatic expression के बारे में अगर आपको अच्छा लगा होगा तो जरूरी से share कर दे थेंक thank you very much